नमस्कार आप देख रही हैं दिली 24 एराउंड द वर्ल विद राशी शुकला अमेरिका के पूर्व राश्पती डॉनल्ड ट्रम्प पर घोटाले का आरोप है और उन पर नियोक के कोट में केस भी दर्च करा गया है दरसल डॉनल्ड ट्रम्प पर आरोप है कि उन्होंने 100 मिलियन डॉलर यानि की लगबग 832 करोड रुपे का घोटाला किया है उन्होंने अपनी जमीन और जायजात की घलत जानकारी देकर अपनी नेट वर्थ को बढ़ाया है नियोक के टॉनी जनरल लेटिटिया जेम्स ने ट्रम्प पर केस फाइल करा है और उन्होंने ये मांग करी है कि ट्रम्प के उपर 2500 मिलियन डॉलर यानि की लगबग 2000 करोड रुपे का जुर्माना लगाना चाहिए इसके साथ ही लेटिटिया ने ट्रम्प के दोनों बेटे ट्रम्प जूनियर और एरिक पर उनके जो नियोक में बिजनस है उन पर भी बैन लगाने की मांग करी है उन्होंने साथ में ये भी मांग करी है कि करप ट्रम्प के और्गनाइजेशन्स और ट्रम्प की कंस्ट्रक्शन रियल स्टेट पर भी पांच साल का बैन लग जाना चाहिए दरसल डॉनल्ड ट्रम्प ने 2011 से लेकर 2021 तक बैंक से लोन लेने और बीमा के प्रीमियम को लेने के लिए अपनी जूटी संपत्ती बताई उन्होंने ट्रम्प टावर से लेके अपनी कंपनी जूटी जानकारी दी जूटे डॉक्यूमेंट्स फाइल करे और अपनी नेट वर्ट को लगबग 18 करोड रुपे और बढ़ा लिया पाकिस्तान को आतंक का आका कहा जाता है कहा जाता है कि पाकिस्तान पूरी दुनिया को आतंकी सप्लाई करता है और अब ये खबर आ रही है कि पाकिस्तान पूरी दुनिया को भिकारी भी सप्लाई कर रहा है जी हाँ आपको पूरी खबर बताते हैं, दरसल पाकिस्तान से साउधी अरेबिया जा रही एक फ्लाइट में से 16 बिकारियों को अरेस्ट किया गया है, जिसमें एक बच्चा और 11 महिलाएं भी शामिल थी पाकिस्तान की फेडरल इन्वेस्टिगेटिव एजनसी ने इन लोगों को पंजाब के मुलतांस से गिरफतार किया गया, और जब उनसे पूश्टाच की तो उन्होंने बताया कि उनकी भीक में से 50 प्रतिशत हिस्सा वो ट्राइवल एजनसी को देते हैं, पाकिस्तान के मिनिस ये रिपोर्ट है कि दुनिया के 90 प्रतिशत जो भिकारी है वो पाकिस्तानी मूल के हैं, पाकिस्तान में इस ताइम बेरोजगारी इस कदर भर गई है कि वहां 50 प्रतिशत जो इंजीनियर है वो बेरोजगार है, जिस वज़े से ये मामले दिन पर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं, आपको इसके साथ ये भी बता दें कि साओधी अरब में, साओधी अरब जो की अपने टूरिजम के लिए बहुत जादा फेमस है, लेकिन वो अपने सक्त नियमों के लिए भी बहुत जादा फेमस है, साओधी ने एक नियम बनाये है, जिसके तहत अगर आप वहां पर भीक मांगते हुए पकड़े गए, आप या आपका पूरा गैंग उसको एक साल तक की सजा हो सकती है, और साथ ही धाई लाक रुपे, यानि कि पाकिस्तानी रुपे के हिसाब से साड़े साथ लाक रुपे का जुर्माना देना पर सकता है, तो अगर आप साओधी में भीक मा पारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे, इरान में पिछले दो हफते में कम से कम 20 ऐसी फ्लाइट्स हैं और जेट्स हैं, जिनके साथ फेक जीपियस सिगनल का वो शिकार हो गए, जिसके तहट फेक जीपियस सिगनल की वजह से वो फ्लाइट्स अपना रूट ही भूल यह सिगनल इतने स्ट्रॉंग होते हैं कि जो सैटेलाइट से सिगनल आ रहे होते हैं, उनके सिगनल को भी यह ओवर राइट कर देता है, और इन सिगनल की वजह से पाईलेट्स अपना रस्ता भूल जाते हैं, और पाईलेट्स को ATS की मदल देने पड़ी, वापस अपने रस के साथ ऐसी फेक सिगनल स्पूफिंग की गई हो, अब हम आपको बताते हैं कि आखर यह सिगनल स्पूफिंग होती क्या है, दर असल जो रिसीवर को सिगनल मिलते हैं, उसमें लोग जमीन से छेढ़ चाड करते हैं, उनमें फेक सिगनल इंस्टॉल करते हैं, और वो फेक पाकिस्तान चंद्रियान 3 की खबर सुनकर उल्टा सीधा बोल रहा था अब वही पाकिस्तान चीन की मदद से चान पर जाने को तयार है दरसल चाइना अपना मून मिशन लॉंच कर रहा है जिसके तहट वो चांग E6 को मून पर भेज रहा है जिसमें पाकिस्तान अपना में चांग E6 को लॉंच कर रहा है जिसके तहट वो चांद की डार्क साइड यानि की दूर वाली साइड फार साइड पर जाएगा और वहां से सैंपल कलेक्टर के लिए कर आएगा अब तक जितने भी मून मिशन हुए हैं वो हमारी लाइट साइड यानि की जिसको चांद का वो हिस्ता जिसको हम देख सकते हैं वहां से सैंपल कलेक्टर के लिए कर आता है लेकिन चाइना अब अपने चांग E6 को मून पर भेज कर पार साइड से सैंपल कलेक्ट करेगा इसके साथ ही चाइना की स्पेस एजिंसी ने ये भी जानकारी दी है कि 2028 में चाइना अपना च वो मून पर लून और रिसर्च स्टेशन बनाने की तैयारी कर रहा है दिल्ली 24 देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ऐसी ही खबरों के लिए बने रही हमारे साथ वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना